दोस्तों नमस्कार, यह केस जो है भैंस में आरओपी का केस है। लगभग ये सुबह जो है दस बजे के आसपास बच्चा दी थी और शाम को ओनर ने हमें बुलाया है। उसमें जब मैंने देखा तो लगभग करीब दस घंटे तक हो गए थे। तो दस घंटे से बारह घंटे तक में अगर आवर नहीं गिर, जेर जिसको कहते हैं, अगर नहीं गिराती है तो उसे हम रिटेंशन ऑफ Placenta के केस में लेते हैं। और इसमें क्या होता है कि फीटल मेम्ब्रेन जो है कैरेंकल से अलग नहीं होती है, वहीं पे चिपके रहते हैं, तो उसे हम जो है रिटेंशन ऑफ Placenta कहते हैं। यह दो प्रकार से होता है, प्राथमिक और द्वितीयक आरओपी। तो प्राथमिक आरओपी में क्या होता है, जो मैटरनल कैरेंकल होता है वो कॉटिलीडन से अलग नहीं हो पाता है, तो उसे हम प्राथमिक रिटेंशन ऑफ Placenta कहते हैं। और द्वितीयक में क्या होता है कि मैटरनल कैरेंकल से कॉटिलीडन जो है अलग तो हो जाता है, लेकिन मैकेनिकल जो है के कारण वह उसको बाहर नहीं फेंक पाती है और वह अंदर पड़ा रहता है, तो उसे हम द्वितीयक कहते हैं। इसकी इटियोलॉजी, तो इटियोलॉजी इसमें बहुत सारी होती है। एक तो ये कमज़ोर होता है, या उसका यूट्राइन इनर्शिया हो जाता है, या समय से पहले बच्चा दे देती है जिसको एबार्शन कहते हैं, या एक से ज़्यादा फीटस हो तो भी रिटेंशन हो जाता है, या बहुत ज़्यादा एज आयु की हो तो उसमें होता है, और कभी डिस्टोकिया का केस हो तो उसमें रिटेंशन ऑफ Placenta होता है, और कभी सिजेरियन सेक्शन के द्वारा जब बच्चा निकाला जाता है तो उसमें भी रिटेंशन ऑफ Placenta हो जाता है, या शॉर्ट गेस्टेशन पीरियड हो ये और काफ का वेट कम हो तो उसमें, या गर्मी के समय काविंग कर रही हो तो उसमें होता है, और जो है हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाए तो भी हो जाता है, या आप इंड्यूस्ड डिलीवरी कराते हैं जिसमें कि P G F two alpha और डेक्सामेथासोन का प्रयोग करते हैं। कुछ विटामिन भी हैं जिसके कारण यह यह जो है केस देखने को मिलता है। तो उसमें महत्वपूर्ण विटामिन ए और विटामिन ई और मिनरल में आयरन की अधिकता हो जाए तो भी हो जाता है। और कुछ यूट्राइन इन्फेक्शन होता है जैसे ब्रूसेला है, मोल्ड्स है, विब्रियो है, ये सारी स्पीसीज हैं, उसके कारण भी रिटेंशन ऑफ Placenta हो जाता है। और प्लेसेंटाइस, प्लेसे इन्फ्लेमेशन इन Placenta में जिसे प्लेसेंटाइटिस बोलते हैं, तो इसके कारण भी रिटेंशन ऑफ Placenta होता है। और इस केस में जो भी क्लिनिकल साइन मिले हैं, जैसे कि Placenta जो है लटकता हुआ दिख रहा है, और इसमें कोई भी फोटेड स्मेल नहीं है, मतलब ये बदबू नहीं कर रहा है, क्योंकि ये अभी दस ही घंटे तक लगभग हुआ है, तो इसमें कोई बदबू नहीं आ रही और भूख इसको सामान्य लग रही है और इसका तापमान और जो पल्स है वो भी सामान्य देखने को मिला है। तो इस तरह से और इसका जो Placenta का रंग है वो भी सामान्य है और जेर मॉइस्ट है और उसमें ग्लिसनिंग चमक भी है। तो इस तरह से इसमें जो अब हम उपचार करेंगे तो उपचार में यहाँ पर हमने दो लकड़ी की सहायता से जो है हमने Placenta को बाहर जो भी हैंग लटक रहा था उसको हमने निकाला है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि दो लकड़ी को आपस में करके उसके बीच में Placenta रख के हमने इसको पूरा बराबर से जो भी हैंगिंग Placenta था उसको हमने निकाल दिया। और उसके बाद हमने यहाँ पे इंजेक्शन क्लोप्रोस्टिनाल दो एम एल हमने दिया है और सिरप इसमें एक्साबो जो है हमने दिया हुआ है दो सौ एम एल उस दिन दिया। फिर उसके बाद जो है जिसको मैं लोडिंग डोज कहते हैं, फिर मेंटेनेंस डोज सौ सौ एम एल तीन दिन इसको चलाना है। फिर उसके बाद इंजेक्शन मैग्लूडाइन दस M L intramuscular, injection मॉक्सेल चार ग्राम इंट्रामस्कुलर, कोई इन्फेक्शन ना हो वहाँ पे, और injection vitamin A D E and H का जो है हमने पाँच एम एल इंट्रामस्कुलर, और इंजेक्शन जो है vitamin B complex and liver extract का दस एम एल हमने इंट्रामस्कुलर दिया है। फिर इंजेक्शन हमने जो है इसमें टोनोफास्फान का इंजेक्शन दिया है। तो इस तरह से जो है हमने यहाँ पे इंजेक्शन दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।